The umbrella academy के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे Umbrella Academy के सारे मेंबर्स ने लास्ट सीजन के अंदर एक जंप लगाया था, टाइम ट्रेवल वाला जंप लगाया था। लेकिन 2019 की जब ये टाइमलाइन के अंदर पहुंचे तो ये लोग एक गलत टाइमलाइन के अंदर पहुंच गए, या फिर हम कह सकते हैं कि टाइमलाइन तो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन सर हारग्रेव्स को सब कुछ पहले से ही पता था। इसी के कारण उन्होंने अलग बच्चों को अडॉप्ट किया। इसी के कारण एक नई अकेडमी बनी जिसका नाम स्पैरो अकेडमी था और उसके अंदर बच्चे भी सारे के सारे अलग अलग है। साथ ही में इस जंप के कारण एक पैराडॉक्स बन गया है और उससे चीजें अपने आप बर्बाद होती जा रही है, यानी कि वापस से एक बार यही दुनिया कयामत की तरफ बढ़ती जा रही है। इसी सारी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेकंड की शुरुआत होती है, जहां एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है ऑब्सिडियन का जो रिसेप्शनिस्ट था वो बहुत ज्यादा परेशान हो रहा था क्योंकि काफी दिनों से उसका डॉगी नहीं मिल रहा था। उसके बाद हम लूथर को देखते हैं जो कि सुबह होते ही अपनी वॉक के लिए निकल जाता है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि जैसे उसका कोई पीछा कर रहा है। असल के अंदर ये फ्ली के कौवे थे जो कि काफी देर तक लूथर का पीछा करते हुए आ रहे थे और जैसे उसे पता चला कि कोई उसका पीछा कर रहा है तो वो वापस ही भागने लगा। लेकिन अब तक यहाँ पे बेन, फ्ली और इसी के साथ में स्लोन आ गई थी। स्लोन के पास में ग्रेविटी की पावर थी, इसी के कारण वो लूथर को पूरा का पूरा उल्टा कर देती है। जिसके बाद हम एलिसन को देखते हैं। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि वानिया के कहने पे, और खैर एलिसन को खुद को भी आना ही था, तो एलिसन कैलिफोर्निया पहुंच जाती है अपने खुद के घर पे। घर बिल्कुल सेम टू सेम वही था, कमरा भी बिल्कुल सेम टू सेम वही था, लेकिन इस वक्त उसकी बच्ची वो नहीं थी जो कि फर्स्ट सीजन के अंदर उसकी बच्ची थी। इस वक्त ये बच्ची कोई और ही थी। हालांकि इसका पति भी वही था यानी कि पैट्रिक, लेकिन उस आदमी ने शादी ही किसी और से की थी। एलिसन की तो पूरी दुनिया ही बर्बाद हो गई थी क्योंकि वो वापस से अपने एक पति को यानी कि 1963 की टाइमलाइन में रेमंड को छोड़कर आई थी और इस टाइमलाइन में आने के बाद उसे अपनी बच्ची भी नसीब नहीं हो पाई। यहाँ पे वानिया अब अपना पास्ट चेक करने की कोशिश करती है। लाइब्रेरी के अंदर यहाँ पे जो जो बुक्स पड़ी थी उन्हीं बुक्स के अंदर वो अपनी और अपनी फैमिली के सारे फोटोग्राफ्स देखती है और इन सबको बहुत ही बड़े वाले क्रिमिनल्स घोषित कर दिया गया था और इनके नाम पे बड़े बड़े से आर्टिकल्स लगाए गए थे कि कैसे 1963 के अंदर आके इन्होंने बहुत तबाही मचाई थी, लेकिन उस वक्त इन्होंने कयामत से भी लोगों को बचाया था। यहाँ का रिसेप्शनिस्ट आके वानिया को कहता है कि यहाँ पे हर तरह के लोगों को जगह दी जाती है, फिर चाहे आपका बैकग्राउंड कुछ भी हो, कि अब आखिर सीसी कहाँ पे गई है। लेकिन उस बुक के अंदर लिखा हुआ था कि सीसी को किसी तरह की बीमारी हो गई थी। असल के अंदर वानिया तो सीसी को ढूंढना चाहती थी, इसी के कारण वो सीसी के बारे में बहुत सारी चीजें देख रही थी। उसे याद आता है कि कैसे सीसी ने बोला था कि वानिया ने उसे एक नई जिंदगी दी है, वानिया के कारण ही आज वो खुल के जी पा रही है। वानिया ये सारी बातें मन ही मन में सोचती जाती है क्योंकि कहीं ना कहीं उसे वो लड़की वाली पर्सनैलिटी पसंद ही नहीं थी। वो अंदर से एक लड़की थी ही नहीं, बल्कि वो अंदर से एक लड़का ही था जो बस एक लड़की बन के घूम रही थी। इसी के कारण वो बार्बर के पास गई और अपना कम्प्लीटली एक नया लुक उसने बनाने के लिए सोच लिया था। जिसके बाद में सीनियर क्लाउस के ऊपर शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि वो सो के उठता तो है, लेकिन तभी उसने अपने शूज के अंदर से एक छोटी सी स्लिप निकाली जिसके ऊपर कहीं का एड्रेस लिखा हुआ था। अब यहाँ पे सारे लोग सो के उठ चुके थे और इसी के साथ में ब्रेकफास्ट भी कर रहे थे। जैसे कि डिएगो का हमेशा से कहना था कि उन्हें स्पैरो अकेडमी से जाके फाइट करना चाहिए। यहीं पे क्लाउस का भी कहना था कि शायद अब हमें ब्रीफकेस की जरूरत पड़ेगी क्योंकि हम इस टाइमलाइन के अंदर नहीं रह सकते। जबकि नंबर फाइव का कहना था कि मुझे ये सारी बातें बिल्कुल मत कहो, मेरी पूरी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग ये बिल्कुल परफेक्ट जगह है, चिड़िया चहचहा रही है, हम लोग खाना खा पा रहे हैं, एनवायरमेंट बिल्कुल ठीक है, अभी तक कुछ गड़बड़ नहीं हुई है, तो मैं तो इस टाइमलाइन को बिल्कुल भी नहीं छेड़ूंगा और अब तो मैं रिटायर्ड हो चुका हूँ, मुझे कोई काम नहीं करना। इतनी ही देर में अब यहाँ पे वानिया लौट चुकी थी और वानिया अपने साथ में एक नई पर्सनालिटी लेके निकली थी। वानिया अब खुद को सबसे इंट्रोड्यूस करती है एज अ विक्टर के नाम से और पूछती है कि क्या किसी को इस चीज के लिए प्रॉब्लम तो नहीं है। बल्कि यहाँ पे सब लोग खुश थे कि वानिया ने फाइनली अपनी पर्सनैलिटी एक्सेप्ट कर ली है। साथ ही में वो ये भी बताती है कि वो नंबर वन यानी कि मार्कस से मिलके आई थी। हालांकि जो नंबर फाइव था वो वानिया को डांटता है यानी कि विक्टर को डांटता है कि उसे ऐसे अकेले नहीं करना चाहिए था, लेकिन विक्टर बताता है कि उसे ऐसा करना पड़ा, अगर वो ऐसा नहीं करता तो शायद ये सारे लोग इस गलत जगह पे अटक जाते। लेकिन नंबर फाइव का कहना है कि उसकी कैलकुलेशंस बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे कोई गड़बड़ है ही नहीं, तो फिर आखिर ये लोग अपनी टाइमलाइन चेंज क्यों करेंगे। और मार्कस तुमसे झूठ भी तो बोल सकता है, तुम्हें ऐसा लग रहा है कि मार्कस तुम्हें ब्रीफकेस दे देगा लेकिन वो ऐसा कभी नहीं करेगा। लेकिन विक्टर कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, वो जरूर दे देगा, मैं खुद उससे बात करके आऊंगा। यहाँ पे इन लोगों को एक चीज और बहुत ज्यादा अनयूजुअल लगती है कि थोड़ी देर पहले तक एक टैंक के अंदर काफी सारे क्रैब थे जो कि कुछ ही देर के अंदर गायब हो गए थे। जिसके बाद हम देखते हैं कि क्लाउस यहाँ पे नंबर फाइव को मनाने की कोशिश करता है कि सुनो यार मेरी बात सुनो, यहाँ का मौसम बहुत बेकार लग रहा है और मुझे अंदर रहते रहते थोड़ी सी घुटन भी हो रही है, चलो ना हम थोड़ा लॉन्ग ड्राइव पे चलते हैं, घूम के आते हैं। हालांकि नंबर फाइव को क्लाउस की बातों पे हमेशा से कम विश्वास था, लेकिन उसे भी घूमने का मन था, इसी के कारण वो क्लाउस के साथ जाने के लिए हाँ कर देता है कि चलो हम थोड़ा बाहर घूम के आते हैं। यहाँ पे दूसरी तरफ स्टैन जो था वो यहाँ पे मफिन चुरा रहा था, इसी के कारण यहाँ का रिसेप्शनिस्ट स्टैन के ऊपर गुस्सा करने लगता है। तो डिएगो आके उसे डांटने लगता है कि तुम यहाँ पे कोई भी गड़बड़ नहीं करोगे, मेरे पास पहले इतने सारे काम है, मैं तुम्हारी उम्र में था तो इतनी ज्यादा शैतानी नहीं करता था। और तभी डिएगो को पता चलता है कि स्टैन के कान के अंदर किसी तरीके का इन्फेक्शन है और उसे उसकी दवाई देनी बहुत ज्यादा जरूरी है। इसी के कारण वो स्टैन को सुपरमार्केट में ले जाने लगता है। यहाँ पे विक्टर सबको रोकने लगता है कि अरे तुम लोग रुको, मुझे ब्रीफकेस लेके आना है, मुझे तुम लोगों की जरूरत लगेगी उस चीज में। लेकिन यहाँ पे डिएगो था, उसे अपने बेटे के लिए सुपरमार्केट जाना था। साथ ही में नंबर फाइव और क्लाउस भी चले गए। लूथर तो पहले से ही नहीं था और एलिसन बहुत ज्यादा परेशान थी, तो विक्टर एक बार फिर से अकेला पड़ जाता है। यहाँ हम देखते हैं कि लूथर को जब होश आता है तो इस वक्त वो स्पैरो अकेडमी के अंदर था, जहाँ पे उसकी माँ यानी कि रोबोट उसकी मरहम पट्टी कर रही थी। वो उठता है और बाहर आके देखता है तो सारे स्पैरो अकेडमी वाले ब्रेकफास्ट कर रहे थे और उसका वेलकम करते हैं कि आओ आओ बैठो बैठो जरा, देखिए तो हम भी कौन आया है। पहले तो लूथर को समझ नहीं आता कि आखिर ये लोग इसे उठा के यहाँ क्यों लाए हैं और उसके बाद उसे ब्रेकफास्ट करने के लिए भी कहते हैं, काफी ज्यादा इंसिस्ट करते हैं। अब लूथर को तो खाने का इतना ज्यादा शौक था, इसी के कारण वो बैठ जाता है क्योंकि इतना सारा नाश्ता तो वैसे ही उसने कभी नहीं देखा था। खाने में वो अच्छी अच्छी चीजें खाने लगता है और तभी पता चलता है कि लूथर को आखिर यहाँ पे लाया क्यों गया है। असल के अंदर लूथर को लाया नहीं गया है बल्कि किडनैप किया गया है। लूथर को बताया जाता है कि मार्कस कहाँ पे है। लूथर कहता है कि मुझे क्या पता कि मार्कस कहाँ पर है। जहाँ पे बैन और उसकी सारी टीम कहते हैं कि देखो तुम नंबर वन हो, तुम्हें हर चीज पता होनी चाहिए। जहाँ पे लूथर कहता है कि हाँ लेकिन हम लोग ऐसा करते नहीं है, हम लोग बहुत आलसी है, हम लोग लड़ते झगड़ते रहते हैं और हमारे बीच में नंबर वन जैसा कुछ भी नहीं है। तो अगर मार्कस कहीं भी गया होगा तो मुझे नहीं पता, और बाय चांस अगर मेरी टीम वालों ने उसे किडनैप भी किया होगा तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ और उसे बिल्कुल सही सलामत यहाँ भेज दूंगा। लेकिन बैन और उसकी सारी टीम ऐसा करने से मना कर देते हैं कि तुम अब यहीं पे रहोगे जब तक मार्कस यहाँ पे नहीं वापस आ जाता तब तक तुम भी यहीं पे रहोगे। लूथर कहता है कि मेरी पूरी फैमिली मुझे लेने के लिए जरूर आएगी। तो ये सब कहते हैं कि बहुत अच्छी बात है, अगर वो सारे लोग तुम्हें यहाँ पे लेने के लिए आएंगे तो फिर दो दो हाथ भी हो जाएंगे, तब तक के लिए तुम यहाँ पे हमारे मेहमान हो, एंजॉय करो और यहीं पे रुको। जिसके बाद में सीन यहाँ विक्टर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि एलिसन के लिए ब्रेकफास्ट वगैरह लेकर आया था और एलिसन को उठने के लिए कहता है कि आखिर तुम ऐसे कब तक हार मानोगी, अभी भी हम पूरी हार नहीं मानेंगे, हमारे पास टाइम है, हम वापस ही अपनी पुरानी टाइमलाइन में चले जाएंगे। जहाँ पे एलिसन बहुत परेशान थी और कहती है कि मैं अब इन चीजों से और ज्यादा परेशान नहीं हो सकती हूँ, क्या तुम्हें उसे यूज करना भी आता है? मैं आखिर कितनी बार अपनी फैमिली खोऊंगी, कल तक मैं रे के साथ में थी और आज मैं मेरी बच्ची के साथ में भी नहीं हूँ, ये सब कुछ चीजें बिगड़ती जा रही है, आखिर ये सब कैसे हुआ? जहाँ पे विक्टर उसे शांत करता है, लेकिन एलिसन को कहीं ना कहीं विक्टर का ये रूप भी बहुत पसंद आ रहा था। वो कहती है कि आखिर तुमने ये सब कुछ कब किया? जिसके बाद में विक्टर कहता है कि ये सब चीजें मैं तुम्हें बताता जाऊंगा, लेकिन अभी मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, तुम्हें मेरे साथ चलना होगा, हम ब्रीफ केस लेके आएंगे। और एलिसन इस चीज के लिए हाँ कर देती है। जिसके बाद एक सीन लाइला के ऊपर शिफ्ट होता है। इस समय वो यहाँ पे अपने बेटे स्टैन को छोड़ने के लिए आई थी डिएगो के पास में और यहाँ पे मस्त घूम रही थी, लेकिन तभी पता चलता है कि उसका ब्रीफ केस खराब हो गया है और वापस से उसे टेलीपोर्ट नहीं कर पा रहा है। इसी के कारण लाइला बहुत ज्यादा भड़क जाती है और खुद के ब्रीफ केस को जोर जोर से मारने लगती है, लेकिन फिर भी वो ब्रीफ केस नहीं स्टार्ट होता। जिसके बाद में सीन यहाँ क्लाउस और नंबर फाइव के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ये लोग मस्त घूम रहे थे। नंबर फाइव ने अच्छा खासा मैप बनाया था कि ये कहाँ कहाँ पे रुकने वाले हैं, कहाँ कहाँ पे क्या क्या चीजें खाने वाले हैं और बहुत इंजॉय करने वाले हैं। लेकिन तभी क्लाउस यहाँ पे रास्ते के अंदर नंबर फाइव को सब कुछ बताता है कि देखो मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ, असल के अंदर हम घूमने नहीं निकले हैं बल्कि हम तो पेंसिल्वेनिया जाने के लिए निकले हैं, मैं मेरी माँ को ढूंढना चाहता हूँ। अब जब मैं इस टाइमलाइन में आया हूँ तो कभी तो मुझे पता चले कि आखिर मेरी माँ कौन थी। जिस बात के ऊपर नंबर फाइव को भयंकर गुस्सा आता है और वो गाड़ी मोड़ने लगता है कि तुम्हारा दिमाग खराब है, आखिर तुम इतनी बड़ी चीज कैसे कर सकते हो, तुम्हें पता भी है कि अगर तुम तुम्हारे हम शक्ल से मिल गए तो कितनी बड़ी गड़बड़ हो सकती है, हम वहाँ पे नहीं जाएंगे। और नंबर फाइव गाड़ी घुमा देता है और क्लाउस को पेंसिल्वेनिया नहीं जाने देता। जिसके बाद में सीन यहाँ वापस से विक्टर और एलिसन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पे एलिसन विक्टर से पूछने लगती है कि आखिर अब तुम कैसा फील करते हो, तुम्हें क्या क्या चीजें अच्छी लगती है। साथ ही में मार्कस के बारे में कि विक्टर ने मार्कस से वादा किया था कि वो उसे जैसे ब्रीफ केस देगा तो ये सारे लोग यहाँ से चले जाएंगे और उसके बाद वापस कभी नहीं आएंगे। जहाँ पे एलिसन को डाउट था कि मार्कस ऐसा कुछ भी नहीं करेगा और उसे इन लोगों के ऊपर बिलीव नहीं करना चाहिए। जिसके बाद में अब यहाँ पे विक्टर की पर्सनैलिटी के बारे में भी बात आती है, क्योंकि सीसी ने उसे बहुत कुछ सिखाया था और आखिरकार विक्टर अब अपनी खुद की पर्सनैलिटी में आ गया, वो भी बिना डरे, जो कि इतने टाइम से वो डर डर के रह रहा था। एलिसन उसे हग करती है क्योंकि अब उसे बहुत अच्छा लग रहा था, क्योंकि विक्टर ने ये सारी चीजें भरोसा करके एलिसन को बताई थी। जिसके बाद सीन यहाँ वापस से नंबर फाइव और क्लाउस के ऊपर ही शिफ्ट हो जाता है। ये दोनों ही एक जगह पे खड़े थे और बातें वगैरह करने लगते हैं, दुनिया जहान की फालतू की बातें। जिसके बाद में अब नंबर फाइव कहता है कि आखिर तुम्हें तुम्हारी माँ के बारे में पता कैसे चला। क्लाउस बताता है स्पैरो अकेडमी के अंदर घुस गया था और उसके बाद अपने डैड के कमरे में घुसा, जहाँ पे ड्रॉर के अंदर उसे कई सारी चीजें मिली। वैसे तो इनके डैड ने इनकी कभी हेल्प नहीं करी, लेकिन गलती से वहाँ पे सारे बच्चों की रिसिप्ट पड़ी थी कि आखिर ये सारे बच्चे कौन कौन से देश के अंदर है और कहाँ कहाँ से लाए गए थे। क्लाउस को अपनी चिट मिली और उसने उसी चिट को फाड़ के अपने पास रख लिया। अब कहीं ना कहीं नंबर फाइव को मनी मन में आने लगता है कि क्या उसने उसके बारे में भी पता किया कि आखिर उसकी माँ कौन सी है? तो क्लाउस कहता है कि मैं इतने ज्यादा नशे में था कि मैंने खुद की चिट ले ली, वही बहुत बड़ी बात है। और आखिर मैं एक बार तो देखना चाहता हूँ ना कि मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ। मुझे दुख इस बात का नहीं है कि मुझे बेच दिया गया, लेकिन मुझे दुख इस बात का है कि मेरी माँ ने सिर्फ मुझे तीन हजार में बेच दिया। आखिर उनकी ऐसी भी क्या मजबूरी रही होगी। लेकिन इन सब चीजों के बारे में मुझे पता तो लगाना ही है। वो नंबर फाइव को बहुत ज्यादा मनाता है और आखिर में नंबर फाइव क्लाउस की बात मान जाता है कि ये लोग अब क्लाउस की माँ से मिलने के लिए चलेंगे। जिसके बाद में सीनियर डिएगो के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि अपने बेटे स्टैन को लेके सुपरमार्केट के अंदर आया था और कान की दवाई ये लोग ढूंढने लगते हैं। लेकिन तभी यहाँ पे डिएगो को स्पैरो अकेडमी से अल्फांसो और जैमी मिल जाते हैं। डिएगो तो हमेशा से झगड़ना चाहता था, हमेशा से फाइट करना चाहता था, इसी के कारण वो अपने बेटे को एक जगह खड़ा करके चोरी छुपे अल्फांसो के पास में जाता है। अल्फांसो भी रेडी रहता है कि ले आ जाओ, कर ले फाइट। तो जैसे डिएगो आगे जाके उसे पंच मारता है तो सीधा वो पंच डिएगो को ही लगता है। उसके बाद तो इनकी जबरदस्त फाइट शुरू हो जाती है। पूरे के पूरे मॉल को तोड़ना फोड़ना, सारे सामानों को गिराना, ये सारी चीजें स्टार्ट होना शुरू हो जाती है। जिसके बाद ये लोग कंटिन्यूसली लड़ते जाते हैं। अल्फांसो भी बहुत बुरी तरीके से खैर पिट ही रहा था, लेकिन पता चलता है कि अल्फांसो को अस्थमा का कोई तो प्रॉब्लम है, इसी के कारण वो खुद का पंप निकालता है। यहाँ पे छोटा सा स्टैन भी मदद करने के लिए आता है डिएगो का, लेकिन स्टैन को ये नहीं पता था कि अल्फांसो को मारने से उसके खुद के लग जाएगी। उसने चाकू चलाया जो कि उसके पैर पे लग गई। डिएगो अपने बेटे को संभालने के लिए आता है और अब तो जैमी भी आ गई थी। जैमी अपने मुंह से बहुत गंदा वाला जहर निकालती है, लेकिन सही टाइम पे ही स्टैन ने एक पेन को आगे कर दिया, इसी के कारण इन दोनों के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा। जिसके बाद डिएगो डब्बे फेंक फेंक के जैमी को मारता है और जैमी के सर पे भी लग जाती है, यानी कि अल्फांसो और जैमी दोनों ही जमीन पे गिरे थे। सही टाइम पे डिएगो अपने बेटे को लेके यहाँ से भाग जाता है। जिसके बाद हम नंबर फाइव और क्लाउस को देखते हैं, जो कि अब अपने उस होम टाउन के अंदर आ गए थे जिसका एड्रेस क्लाउस को मिला था। वो आगे जाता है और एक बुचर शॉप पे पहुंचता है और उसके बाद जाके खुद की माँ के नाम को पुकारने लगता है कि मुझे इन लेडी से मिलना है। लेकिन वहाँ जो लेडी खड़ी थी बहुत बुरी तरीके से डर जाती है और कहती है कि क्या तुम किसके बारे में पूछ रहे हो। तभी यहाँ पे एक दाढ़ी वाला आदमी आ जाता है जो कि क्लाउस के ऊपर चिल्लाने लगता है कि यहाँ से चले जाओ, ये बहुत इज्जतदार लोगों की जगह है। क्लाउस कहता है कि हाँ मुझे भी पता है कि अच्छे लोगों की जगह है, लेकिन मुझे बस उस लेडी से मिलना है, आप एक बार मुझे उनसे मिला दीजिए। लेकिन ये दाढ़ी वाला आदमी तो क्लाउस को धक्के देने लगता है और कहता है कि अभी कभी निकल जाओ यहाँ से और वापस कभी अपनी शक्ल मत दिखाना। क्लाउस को समझ में आ गया था कि यहाँ के लोग अब भड़के हुए हैं और क्लाउस को मार देंगे, पीट देंगे, इसी के कारण क्लाउस यहाँ पे बिना रुके जाने लगता है। जिसके बाद में सीनियर लूथर के ऊपर शिफ्ट होता है। हालांकि लूथर को किडनैप किया गया था, लेकिन लूथर तो स्पैरो अकेडमी के अंदर बहुत मजे कर रहा था। वो यहाँ पे एक्सरसाइज वगैरह कर रहा था, साथ ही में स्लोन के साथ में भी था। तो स्लोन भी उसे बताती है कि हाँ हम लोग भी यहाँ पे बहुत इंजॉय करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं लूथर और स्लोन की थोड़ी सी कंपैटिबिलिटी बैठ गई थी। दोनों ही बताते हैं कि ये अपने भाई बहनों से बहुत परेशान है, दोनों ही यहाँ से भागना चाहते हैं, लेकिन फिर भी आखिर है तो ये इनके भाई बहन ही, और ऐसी पावर्स लेके ये लोग जाएंगे भी कहाँ पे। यहाँ पे लूथर बताने लगता है कि कुछ टाइम पहले तो वो मून पे भी गया था, जिस चीज को सुन के स्लोन बहुत एक्साइटेड हो जाती है, हंसने लग जाती है और उसे लूथर की बातें पसंद आने लगती है। लेकिन स्लोन को पता चलता है कि कोई ना कोई इनके ऊपर नजर रख रहा है, क्योंकि इस वक्त यहाँ पे फ्ली के कौवे भी घूम रहे थे। इसी के कारण वो लूथर से कुछ उल्टे सीधे सवाल करने लग जाती है। तो लूथर कहता है कि मुझे समझ में आ गया, तुम्हें मेरी किसी बात में इंटरेस्ट नहीं है, बल्कि तुम तो मुझसे इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, मैं कितना बड़ा गधा हूँ। स्लोन कहती है कि अरे नहीं, सच में ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि मैंने तुम्हें जो भी कहा था वो बिल्कुल सच है। लेकिन लूथर वहां से नाराज होकर चला जाता है, क्योंकि फ्ली ने उसे कहा था कि बेन तुमसे मिलना चाहता है। हम यहाँ पे एक एक सीन के अंदर लाइला को भी देखते हैं जो कि स्पैरो अकेडमी के लोगों की पावर्स को देख रही थी। इसी वक्त वो पैराडॉक्स स्टार्ट होता है। नंबर फाइव बैठा था कार के अंदर, उस पूरे ग्राउंड के अंदर बहुत सारी गाय थी, लेकिन जैसे वो पैराडॉक्स वापस से रिपीट होता है तो यहाँ की जितनी भी गाय थी उन सबको मारता हुआ जाता है और उस चीज का झटका नंबर फाइव को भी लगता है और वो बाहर आके देखता है कि कुछ तो गड़बड़ जरूर है। यहाँ पे मैंने देखा था कि बहुत सारी गाय हैं, लेकिन एक साथ में इतनी सारी गाय कहाँ पे चली गई। यहाँ पे हम ग्रेस को भी देखते हैं, यानी कि रोबोट को, जो कि उस इतने बड़े पैराडॉक्स के लिए खाना लाई थी और उसे लगता है कि ये तो भगवान है जिसे खाना देना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसी के साथ में सीन या क्लाउस के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि अभी भी रुक नहीं रहा था। वो वापस से उसी लेडी के पास जाता है, उसे ढूंढता हुआ, और कहता है कि आप प्लीज मेरी मदद करिए, मुझे सच में उस लेडी के पास में जाना है। क्लाउस यहाँ पे इस लेडी से उसकी माँ के बारे में कह रहा था, तो ये लेडी कहती है कि वो अभी यहाँ पे नहीं है, मैं उसकी बहन हूँ। जहाँ पे क्लाउस कहता है कि तो आप प्लीज मेरी मदद करिए ना, मुझे बस उनसे एक मिनट के लिए मिलने दीजिए। ये लेडी कहती है कि देखो तुम यहाँ से चले जाओ, यहाँ पे अगर तुम रुके तो तुम्हारे लिए बहुत बड़ा खतरा हो जाएगा, तुम सही टाइम पे यहाँ से निकल गए तो ही ठीक होगा, और वो अभी जिंदा भी नहीं है, उनकी डेथ हो चुकी है। क्लाउस ये बात सुन के बहुत ज्यादा बुरा फील करता है कि उसकी माँ अब इस दुनिया में रही नहीं है। इसी के कारण क्लाउस यहाँ से जाने लगता है। यहाँ दूसरी तरफ सीन विक्टर और एलिसन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। विक्टर यहाँ पे अभी भी मार्कस का इंतजार ही कर रहा था और एलिसन भी यहाँ पे थी, लेकिन तभी एलिसन को बहुत अजीब तरीके का एनवायरमेंट लगने लगता है क्योंकि बच्चे रो रहे थे तो उसे अपनी बच्ची याद आ रही थी। साथ ही में जो बार टेंडर थी जो कि उसे कॉफी देने के लिए आई थी, तो उसे एकदम से खुद का टाइम याद आ जाता है जब 1963 के अंदर एक व्हाइट मैन इन ब्लैक लोगों को बहुत परेशान किया करते थे। इसी के कारण एलिसन बहुत परेशान हो रही थी। यहाँ दूसरी तरफ हम नंबर फाइव को देखते हैं जो कि कंटिन्यूअसली अब अपनी कैलकुलेशन स्टार्ट कर देता है क्योंकि उसे लग चुका था कि यहाँ पे कोई ना कोई गड़बड़ तो जरूर है और वो एक क्लू उसके हाथ में आ भी गया था। लेकिन तभी यहाँ पे क्लाउस भागता हुआ आता है और उसे लगता है कि अब ये सारे लोग उसे मार डालेंगे। इसी के कारण वो नंबर फाइव को कहता है कि गाड़ी चलाओ जल्दी से। नंबर फाइव कहता है कि अरे यार तुम जब भी आते हो कोई ना कोई प्रॉब्लम अपने साथ लेके क्यों आते हो। लेकिन तभी वो लेडी वापस आती है और क्लाउस को कहती है कि मेरी जो बहन मरी है वो बहुत ही गलत सिचुएशन के अंदर मरी थी, उसका मरना नॉर्मल नहीं था, उसे ब्रेन हैमरेज हुआ था। क्लाउस यहाँ पे बताता है कि मैं एक अक्टूबर 1989 को पैदा हुआ था, जहाँ पे ये लेडी कहती है कि हाँ उसकी मौत भी उसी दिन हुई थी और उस दिन और भी औरतें मरी थी। इसी के कारण ये लेडी एक बुक क्लाउस को पकड़ा देती है और साथ ही में क्लाउस को प्यार भी करती है और कहती है कि तुम्हारी आंखें बिल्कुल उसकी तरह है, यानी कि ये लेडी समझ गई थी कि इसकी बहन जो मरी थी ये उसी का बेटा है। उसी वक्त यहाँ से क्लाउस और नंबर फाइव दोनों भागने लगते हैं। यहाँ दूसरी तरफ हम एलिसन और वानिया को देखते हैं जहाँ पे एलिसन काफी ज्यादा परेशान थी क्योंकि उसे अपनी पास्ट की चीजें अपनी आंखों के सामने दिखाई दे रही थी। जैसे कि 1963 की टाइमलाइन के अंदर व्हाइट लोग ब्लैक लोगों को बहुत ज्यादा परेशान करते थे, तो वही चीजें एलिसन के सामने थी और बच्चे रो रहे थे, तो ये चीजें एलिसन को बहुत ज्यादा डिस्टर्ब करती है। इसी के कारण एलिसन यहाँ से बाहर निकल जाती है, लेकिन बाहर जाते ही उसे पता चलता है कि कोई एक बूढ़ा आदमी है जो कि कंटिन्यूअसली उसे घूर रहा है। इसी के कारण एलिसन उसका पीछा करने लगती है। ये वही आदमी था जिसे हमने बस के अंदर भी देखा था और ये अपनी जान बचा के भागने लगता है। एलिसन इसका बहुत दूर तक पीछा करती है, लेकिन उसे नहीं पकड़ पाती। विक्टर अब यहाँ पे पहुंच गया था और एलिसन को कहता है कि तुम वहाँ से भाग के क्यों आ गए, जरूर मार्कस आने ही वाला होगा। लेकिन एलिसन उसे समझाती है कि देखो वो तुम्हें धोखा दे गया है, अगर उसे आना होता तो अब तक आ चुका होता, उसने तुम्हें पागल बना दिया है। और यहाँ से विक्टर एलिसन को लेके निकल जाता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो आदमी ऊपर की तरफ ही था और उसके पास में ऐसी पावर थी कि उसने पूरी की पूरी सीढ़ियों को ही जमा दिया था। यहाँ अब दूसरी तरफ स्पैरो अकेडमी के सारे लोग बैठे थे और अब यहाँ पे लूथर को भी बुलाया जाता है। यहाँ पे बताया जाता है कि कैसे अल्फांजो और जैमी बुरी तरीके से पिट के आए हैं और इन्हें डिएगो ने मारा है। जहाँ पे लूथर कहता है कि बस मेरे फैमिली वाले आने ही वाले होंगे और उन्हें जरूर पता लग गया होगा कि मैं इतने टाइम से गायब हूँ, वो बस आने वाले होंगे। जहाँ पे बैन थोड़ा सा मजाक उड़ाता है और कहता है कि हम तुम्हें यहाँ पे रोक के नहीं रखना चाहते, अब तुम आजाद हो, तुम यहाँ से जा सकते हो। लूथर कहता है कि लेकिन मुझे मार्कस के बारे में कुछ भी नहीं पता और अगर वो वहाँ पे होगा तो मैं भेज दूंगा। जहाँ पे बैन कहता है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है, मार्कस जहाँ भी होगा वो बिल्कुल ठीक ही होगा और तुम यहाँ से जा सकते हो, मैंने तुम पे एक एहसान किया कि चले जाओ यहाँ से, साथ ही में जाते हुए अपने गिफ्ट्स वगैरह भी लेके जाना। यानी कि कहीं ना कहीं वो लूथर की भयंकर इंसल्ट कर चुके थे और उसे वहां से गिफ्ट वगैरह देके भेज देते हैं। दूसरी तरफ हम यहाँ पे लाइला को देखते हैं, क्योंकि इस वक्त फ्ली के जो कौवे थे वो उड़ रहे थे और जैसा कि लाइला के पास में इन सारे बच्चों के मिला के पावर थी तो लाइला भी खुद का एक कौवा भेजती है और बेसमेंट के अंदर जाके नंबर फाइव वाला जो ब्रीफ केस आया था उसे चोरी कर लेती है और खुद के पास मंगा लेती है। दूसरी तरफ अब ये सारे Umbrella Academy वाले लोग एक साथ में बैठे थे और ड्रिंक वगैरह कर रहे थे। एलिसन फुल ड्रंक थी, डिएगो, विक्टर ये लोग भी बैठ के पी ही रहे थे कि इतनी ही देर में क्लाउस और नंबर फाइव भागते हुए आते हैं और कहते हैं कि जल्दी से यहाँ पे इकट्ठे हो जाओ, मुझे तुम लोगों से बहुत इंपॉर्टेंट बात करनी है। इन्हें पता चलता है कि लूथर यहाँ पे नहीं है, लेकिन नंबर फाइव कहता है कि लूथर यहाँ पे हो या नहीं हो कोई बड़ी बात नहीं है, उससे भी बड़ी बड़ी चीजें अभी यहाँ पे आ चुकी है, हम बहुत बुरी तरीके से फंस गए हैं। सारे लोग पूछते हैं कि आखिर हुआ क्या है। नंबर फाइव बताता है कि क्लाउस अपनी माँ से मिलने के लिए गया था, लेकिन क्लाउस को वहाँ पे ये चीज पता चली कि उसकी माँ उसे पैदा करने से पहले ही मर गई। इसका मतलब है कि हम इस टाइमलाइन के अंदर पैदा ही नहीं हुए हैं। सब पूछते हैं कि देखो इस चीज को थोड़ा नॉर्मल करके बताओ। तब नंबर फाइव बताता है कि हमने एक ग्रैंडफादर पैराडॉक्स बना दिया है, जिस टाइम हमने जंप किया था वो टाइमिंग की कैलकुलेशन गलत हो गई थी और जैसे ही हम इस टाइमलाइन के अंदर पहुंचे उससे पहले ही हम लोगों की माँ मर गई थी, यानी कि हम इस टाइमलाइन में पैदा ही नहीं हुए हैं और इसी के कारण वापस से एक कयामत जन्म ले चुकी है जो कि हर तरफ कोई ना कोई बर्बादी करने वाली होगी। दूसरी तरफ सीनियर लूथर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि इस वक्त जा ही रहा था, लेकिन तभी स्लोन उसे अपने पास बुला लेती है क्योंकि उसके पास ग्रेविटी की पावर थी, तो वो लूथर को हवा में उड़ाती है और उसके बाद खुद की विंडो तक बुला लेती है। लूथर अंदर आता है लेकिन कहीं ना कहीं उसे बहुत बुरा लग रहा था जैसे कि स्पैरो अकेडमी वालों ने उसके साथ बर्ताव किया था। स्लोन इन चीजों के लिए माफी मांगती है। लूथर कहता है कि क्या तुम्हारी ये कोई चाल तो नहीं है? स्लोन कहती है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ। और उसके बाद में लूथर और स्लोन के बीच में एक बहुत ही अच्छा वाला किस हो जाता है क्योंकि ये दोनों ही एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।